हेलो दोस्तों, माय मोबाइल Solution में आपका स्वागत है। दोस्तों, दो या तीन दिन हुआ है यूएमटी का एक नया Umt Mtk सेटअप लॉन्च हुआ है। तो बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन सभी ने बताया है कि इसमें क्या क्या अपडेट है, क्या क्या नया ऐड हुआ है। लेकिन दोस्तों, हमने देखा है किसी ने नहीं बताया कि आप टूल को कैसे यूज़ करना है। आप ऊपर वर्जन देख सकते हैं, अल्टीमेट Umt Mtk वर्जन 0.1 टोटली एक नया सेटअप है और उसमें ब्रांड सिलेक्ट करने का कुछ भी नहीं है, ना भी मॉडल है, ठीक है। तो पूरा वीडियो में बना रहिए दोस्तों, हम पूरा वीडियो में आपको बताएंगे कि क्या क्या अपडेट आया है और कैसे आपको यूज़ करना है, इसमें कुछ फ़ायदे वाला है या नहीं है, और, और क्या ऐड होने से और भी बेनिफिट मिलता है, ए टू जेड दोस्तों हम आपको बताएंगे। आप देख सकते हैं ये सब जो चिपसेट है या फिर जो भी सीपीयू है ऑलरेडी एडेड था, लेकिन बहुत सारा जो है नॉट वर्किंग था, कुछ कुछ बग था, वो सब कंपनी ने क्लियर किया है। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कैटर को डायरेक्टली आप पहले भी सॉफ्टवेयर कर पाते थे, लेकिन अभी ओप्पो का ओ एफ पी जो फाइल है उसको एक्सट्रैक्ट करके स्कैटर बनाना पड़ता था, उसके बाद फ्लैश करना पड़ता था, वो आपको फ़िलहाल नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद मेटा मोड में आप Factory Reset कर सकते हैं, फॉर्मेट eMMC कर, कर सकते हैं, Format UFS कर सकते हैं। उसके बाद जो नया ऑप्शन ऐड हुआ है वो है RPMB जो टूल है वो ऐड हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पर Read RPMB, Write RPMB, ठीक है, और Format RPMB, ये तीनों जो है टोटली नया लॉन्च किया है। और यहाँ पर सिक्योरिटी बैकअप देख सकते हैं, Backup Security, Backup NVRAM, Backup NVDATA, Restore NVDATA, Format NVDATA, ये सब आप कर सकते हैं। अभी पहले ये सब का ऑप्शन दोस्तों नहीं था, अभी ये सब जो है नया ऐड हुआ है। और यहाँ पर हार्डवेयर आईडी आप अनलॉक कर सकते हैं, सॉरी हार्डवेयर आईडी नहीं, हवाई आईडी और एम आई एंटी रिलॉक और Oppo ID, ये तीनों आप कर सकते हैं अनलॉक, ठीक है। और वीवो का आई एम आई रिपेयर का, रिपेयर का जो है वो नया लॉन्च हुआ है, देख सकते हैं वीवो सिक्योरिटी रिपेयर, स्पेशल ये वीवो सिक्योरिटी के लिए ही नया अपडेट है, सपोर्ट RPMB, ठीक है। और बाकी तो सब सेम ही है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है this is the sorry this is initial release of this new module, ठीक है। और जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है वो है कि ये टोटल कंपनी ने नया मॉड्यूल लॉन्च किया है। अगर इसमें कुछ भी काम नहीं करता है या फिर कुछ आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो आप नीचे या फिर फार्म सॉरी फॉर्म में जाके आप इसका रिपोर्ट कर सकते हैं आराम से, तो कंपनी उसका ऊपर काम करेगा, यही लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए यहाँ पर दो मोड दिया गया है, एक है ब्रूम मोड, एक है Preloader Mode, और बाकी पूरा देख सकते हैं पूरा एकदम बिल्कुल फ्रेश है, एकदम क्लीन टूल है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एस सी है मतलब स्कैटर, और यहाँ पर ओ एफ पी, ओप्पो या फिर रियलमी का जो ओ एफ पी फाइल है, आप डायरेक्टली यहाँ पर O F P file select करके फ्लैश कर सकते हैं। पहले क्या था, एक्सट्रैक्ट करना पड़ता था, थोड़ा टाइम लगता था, उसके बाद ही आप फ्लैश कर पाते थे, और बहुत सारा फाइल एक्सट्रैक्ट के दौरान फेल होता था, एक्सट्रैक्ट नहीं हो पाता था, कुछ कुछ हो जाता था, ऐसा नहीं कि नहीं होता था। देखिए अभी आप सर्विस पर चले आए तो यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन है मेटा रीसेट। आप मेटा में Factory Reset कर सकते हैं, फॉर्मेट eMMC और Format UFS। EMC और UFS के लिए अलग-अलग दिया गया है। आप डायरेक्टली अगर Factory Reset पर क्लिक करते हैं तो ऑटो डिटेक्ट करेगा फ़ोन EMC है या UFS है। यहाँ पर वो सब ऑप्शन जो है देख सकते हैं, reset Oppo ID, reset Mi account, M I relock fix. जैसे मान के चलो जो भी आपको पता है रीलॉक क्या होता है, आफ्टर एम आई अकाउंट फिर जब आप फिर से दोबारा उसमें सिम या फिर नेट देते हैं, नेट कनेक्ट करते हैं तो फिर से लॉक आ जाता है। इसका जो है वो एम आई रियल लॉक। यहाँ पर देखते हैं Unlock Bootloader कर सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पर format F S, format user area और Format FRP, सबका बगल में देखिए एग्जीक्यूट लिखा हुआ है। आप जिसको भी सिलेक्ट करके एग्जीक्यूट कीजिएगा तो आपका जो है काम प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर जो नया ऐड हुआ है read R P M B, write R P M B और Format RPMB, ठीक है। और यहाँ पर सिक्योरिटी बैकअप में आप देख सकते हैं जो जो वहाँ पर दिया गया है ए टू जेड यहाँ पर है, ठीक है। Backup N V ROM, N V data, जिस चीज़ का आपको बैकअप लेना है आप ऊपर में ब्रूम मोड या फिर Preloader Mode में क्लिक करके, ठीक है, आप बैकअप पे क्लिक कीजिए, एग्जीक्यूट कीजिए, आपका जो है बैकअप लेना स्टार्ट हो जाएगा। और एक टूल दोस्तों बहुत ही आसान किया है, ना ही आपको कोई मॉडल सेलेक्ट करना है, ना ही ब्रांड सेलेक्ट करना है। यहाँ पर कंपनी अगर एम टेक के सी पी यू का हालांकि बहुत सारा सेट अभी आ रहा है हैंग ऑन लोगो, तो ज़्यादातर सेटों में ई एम सी हेल्थ का इशू है, ई एम सी कंज्यूम हो जाता है नाइन्टी परसेंट या फिर एट्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट। तो अभी फ्री टूल ऑलरेडी निकल चुका है, ठीक है, जहाँ पर बिना सी पी यू खो या फिर सॉरी सी पी यू नहीं, ई एम सी खोले हुए आप आराम से वन क्लिक में उसका हेल्थ रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। ये चीज़ कंपनी अगर ऐड करते तो बहुत बढ़िया रहता है। अगर आपको भी कुछ ऐड सोच रहे हैं कि कुछ ऐड और कुछ करता तो अच्छा होता, तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए, ठीक है। हो सकता है कि मैं ई एम टी टीम को आगे फॉरवर्ड करूं। आपको कुछ कमी लगता है तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you for watching.